नमस्कार ब्यार्ज न्यूजरूम में आप सबीगाइब स्वागत है दिन बर की एहम खबरे क्या रही ये देखेंगे इस पुलेटिन में लेकिन उससे पहले एक नजर डाल लेते हैं आज की सुर्खियों पर आम जुनता को पड़ी महंगाई की दोहरी मार एक ही दिन में पेट्रोल डीजल के साथ बड़े रसोई गैस के दाम पॉलेट में विदेशी नागरी को ने मुश्किल गड़ी में किया इश्वर को याद विदेशी नागरी को ने किया हनुमान चौलिसा का पठन और माम बाकी आरादना पालिका की इस बार की सामानिय सभा में मचा हंगामा अशाशक पॉक्ष और विपक्षने गर्मियों की शुरुआत के बावजूत शहर में पानी की समस्या के मुद्दे की ये प्रशाशन परप्रहार आईए अब देखते हैं खबरे विस्तार से पादरा के मुझपूर गाव निकट से निकलने वाली महिसागर नदी के पट में अवेद रेती खनन चल रहा था जिसके चल्दे एक जाकरित नागरिक की वज़े से ये मामला उजागर होने पर पादरा ममलतदार कच्वेरी ने पुलिस को साथ में रखकर वहाँ पर छापे मारी गी हाला कि बहाँ पर अवेद तरीके से रेती खनन करने वाले तो भाग गए लेकिन पुलिस की और से इस मामले में आगे की कारवाई शुरू करती गई है पादरा के मुझपूर गाउं से ये खबर सामने आई है जहाँ पर महिसागर नदी के पट में बीते कई वक्त से गेर कानुनी तोर पर रेती खनन की प्रक्रिया चल रही थी हाला कि स्थानियों की और से अगर इस मामले में आवाज उठाने की कोशिश की जाती थी तो माफियाओ की और से उन पर हमला किया जाता था ऐसे भी कई किस से सामने आये थे वैसे मुझपूर ग्राम पंचायत के सदस्या महिंदरसी उदैसी पढ़ियार को इस बात की जानकारी मिली की महिसागर नदी के पट में गेर कानुनी तोर पर रेती खनन होता है ऐसे में उनकी और से इस बात की जानकारी खान खनीज विपाग को दे दी गई जिसके बाद पादरा मामलत्तार कचवरी ने पुलिस को साथ में रख कर वहाँ पर छापे मारीगी हाला कि वहाँ पर रेती खनन करने वाले आसामाजिक तत्वतों भाग निकले लेकिन वहाँ पर डंपर और हिटाची मशीन मिला पुलिस की और से इस मामले में आगे की कारवाई शुरू करवादी गई है और इस मामले की सारे रेपोर्ट खान खने जब विपाग को भेजी जाएगी ऐसा भी बताया है रेड पारता अहिना तमाम मानसो भागी गएला आता पड़ एक डंपर पड़ियु छे रेती भरेलू ये देखाई छे अने का इटाची जे पड़ेलू छे त्या ये बे साधनों या पड़िया छे बाकी कोई मानसो अवेलेबल ना थी आज रोज मने बपोरे बेया नी आसपास मारा साथी मीत्र द्वारा जानवा मडेल कि अपना नदीना पटमों रेती नु खनन गेर काई देखाई ताले रही हुछे तो मिया तातकालिक रेते खान कनी जुएक जिल्ला पंचार में रजुआत करी अन त्याथी तेमने मामलद जाते पोलिस बंदवास साथे आवे ने खान खनी जुएबाग नी हीटाची मसीन त्यामाद भंफर पकड़ेल छे अने माना सो भागी ठुट्या छे त्यामाद पांच एकर जिल्ली जमीन में त्यामने खोदकाम घ्यर काई देखाई तेमने खोदकाम घ्यर काई देखाई को आज के दिन फांसी की सजा हुई थी जिसके चलते ये दिन शहीद दिन के तौर पर मनाया जाता है वैसे आज शहीद दिन के मौके पर शहर में विपिन कारेक्राम आयोचित हो रहे है ऐसे में वड़ोदरा महानगर बालिका की और से लाल खोट के सामने मौजूद शहीद बगत्सी की प्रतीमा पर पुष्पान जली अर्पित करने के कारेक्रम को आयोचित किया गया था जिसके तहट मेयर के विप्टि मेयर नंदा बेंचोशी स्थारी समिती के चेयर्मेन डॉक्टर हित्यंद्र पटेल शहरबाश पाप्रमोख डॉक्टर विजैशा प्रपक्ष माना वीर सपुतों सहिद्याजम बगत्सी सुखदेव राजगुरु जमने पोताना जीवन ना प्राणों बलिदान बारत माताने सतंत्रता माटे आपियू अवा सहिद्याजम बगत्सी सुखदेव राजगुरु तेविस मार्चे तेविस वर्षनी उमर हस्ता हस्ता भासी ઓરિત્ભવ્રથે કંઠરે દેવીથે ખેમને ખામ ઩રાણા માત્ય ના આવી ંી દ્ણ જેમને ટ કારધ૮ં અકરેને येमने जे केडी कंडारी जे पस देखाड़ियो मात्र स्वतंत्रता नहीं परन्तु भारत नी उन्नती माटे देशना नागरीकोने स्वतंत्रता पामाटे पोताना प्राणी नुर वलिदान करियुछे त्यारे आजे तेमने स्रद्धाजुमन अरपन करिये छे येमने जे केडी कंडारी छे इंकलाप जिंदा बाद ते केडी पर आगण वधीने सववे पोताना काम देश माटे करवू जोईए येवकध अतो जैरे आज सहीदो है देश माटे मर्या देश माटे पोताना प्राणों आप्या आजे जरूर याद छे देश माटे जिभानी देश माटे काम करवानी त्यारे सहुए यवाई छे के सहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले वतन पे मिटने वालों का यह बाकी निशा होगा आ विश्वाई ने उक्तिने ध्यानमा राखी ने देश माड़े जिवानी जरूँछे यह जाद्धा दिवसनों अनुरूद छे आजे शहीद दिन आधना दिवसे राजगुरु सुपदे बने शहीद क्रांती का रिवीर शहीद भगत सी फाची ना मास ने चड़ी औने देशना युवानों ने एक क्रांती नो संदेश आप्यों एक प्रेणा ना स्त्रोत तरीके तमामने आजादी नी लड़त मां जोड़ शहीद भगत सी शुकेव और राजगुरु को फांसीकि सजा सुनाई गई थी जिसके चलते ये दिन शहीद दिन के तोर पर मनाया जाता है ऐसे में शहीद दिन को मनाते हुए आज शहर में लाल कोट के सामने मौझूद शहीद पगची की प्रतीमा को पुश्पन जली अर्पित करने के कारे करम आयोचित किये जा रहे है जिसके चलते परद्रा शहर में आमादमी पार्टी की और से भी प्रगत से जी की प्रतीमा पर पुषपांजली अर्पित करने के कारेकरम को आयोचित किया गया इस मौके पर आमादमी पार्टी के प्रमु खपीरेन रामी समेथ आमादमी पार्टी के कारेकर बड़ी तादाद में उपस्थित रहे और सभी की और से शहीद प्रगत सेंगी प्रतीमा पर पुश्पान जली अर्पित की गई अमर रहो अमर रहो अमर रहो अमर रहो तेविस मी मार्च ओगणी सुन एककातिशनो दिवस एटले भारत नी अंदर एवा क्रांती भी भगतसी शुपदेव और राज्य गुरु ने जारे फांसी आपपाम हावे थी तेना भाग रूपे आजे समगरा भारत नी अंदर सहीद दीवस्तरीक आने उजवामा आवेचे त्यारे वरदरासे रामाथ मी पाटी द्वारा आजे अहीं भगतसी ने नमन अर्पन करी पुस्पान जली करी औने आजे सहीद उने साच्चा अर्थमा स्रद्धान जली मडे औने जे भगतसी चे छ चार होता कि युवानोंने क्रांती वीर बनावा एना भागरूपे आजे महीं ये साउड लुवानोंने वहां मत्री पाटी यह आवेचे पीर बगतसी सुपदेव और राजगुरु को आज के दिन फांसी सुनाई गई थी जिसके चलते ये दिन शहीद दिन के तोर पर मनाय जाता है ऐसे में भारत्य जंदा पार्टी के युवा मोचा क्योर से हर साल शहीद दिन को मनाते हुए कारेक्रम आयोचित किये जाते है जिसके चलते इस पार भी भारत्य जंदा पार्टी के युवा मोचा क्योर से मौन रेली का आयोचन करवाया गया और ये मौन रेली प्र रहीत दिन के तोर पर मनाया जाता है। ऐसे में आज भारतिय जंता पार्टी के युगा मुच्चा की और से वरुद्रा महानगर शेहरबाद पाप्रमुग डप्टर विजैशा और प्रदेश महामंद्री बार्गोपाई भठी की अगुवाई में मौन्रेली का आयोजन करवा गया था। तरसल ये मौन्रेली प्रभात फेरी के रूप में आयोजित हुई थी और इस मौन्रेली की शुरुवात पदमावती शौपिंग सेंटर से की गई थी। जिसके बाद ये मौन्रेली नियाय मंदेर पर शहीद बगत्सी चौक पर संपन्न की गई जहां पर शहीद बगत्सी की प्रभीमा को उपस्थित सभी की और से फुष्पान जली अर्पित की गई आपको बता दे कि इस मौके पर शहरभाग पाप्रमुग डॉक्टर विजयशा प्रदेश महामंतरी फार्गो वाइफ़त नियर के यूटो कडिया डिक्टिमें अन्दावें जोशी स् भार्तिय जन्ता पाटी के कांसेलर और कार्यकार पड़ी तादाद में उपस्थित रही थे झां मंधल प्रदेश जिल्ड़ा मां टे ऐए भारतिय जन्ता पाटी ना युवानों ए मने खुब कुभ अभिननता ना पुच्छू प्रसंगे उपश्कित महानेगर ना पदाधी कारियों और महानेगर सिवासेदर ना पदाधी कारियों सवनेव सुभेच चापूँचे परते जनता पाटी वणदरा महानेगर ना पदाधी कारियों सवनेगर ना पदाधी कारियों सेदर ना पदाधी कारियों सवनेगर सिवासेदर ना पदाधी कारियों सवनेगर ना पदाधी कारियों सवनेगर ना पदाधी कारियों सवनेगर ना पदाधी कारियों सवनेगर न श्टेत आज घाडवानों प्रहत्ना करवा मावीर वशे साथे साथे समगर राज्यमा मात्र वणुद्रा युवा मुर्चो जेक मात्र एवी सुस्ता छे कि जना कारण है चला केटला है वोशो दी आ यात्रन वावजन थाई छे त्यारे लिम्डा समगर कारेक्रम वावजन कर अलड़े वावजन करें मेर श्री केउर बया पर मेटे ना चर्मान देंड़क अलपेश भई ने बदाज अत्यारे यह उपस्ती है एपिटी मियर नंदाबेन जोशी शेयर ना मामंत्री सुनिल भाई सोलंके अने खुब मोटी संख्यामा युवामुर्चा ना कार्या करता आजे सही दोने याद करीने तेविस मिमार्चे जेमने बलीदाना पिए दुपारत माता माता अने आपनी तेविस मार्च को बगत्सी सुक्तेव और राजगुरु को फासी की सजा अंग्रेजों की ओर से सुनाई गई थी और उने फासी देती गई थी जिसके चलते आज का दिन शहीत दिन के तोर पर मनाया जाता है ऐसे में आज शहर कॉंग्रेस पाठी की ओर से शहीद भगत्सीं की प्रतीमा पर पुषपान जली अर्पित करने के कारिक्रम को आयोचित किया गया जिसके तहट शहर कॉंग्रेस प्रमो प्रिशान पटेल विपक्षकी निता आमी बेन रावात पुर्वा विपक्षकी निता जंद्रकान श्रीवास्तव समेत कॉंग्रेस के कारिकर बड़ी तादाद में शहीद भगत्सीं की प्रतीमा पर पुषपान जली अर्पित करने के कारिकरम में उपस्थित रहे और सभी की ओर से उन्हें नमन किया गया आजनों दीवा सहीद दिन तरीके पोण उडखाईशे आधना दीवा से भगत्सी जी ने कोई बुली सक्याया नथी एक इवान जारे देश गुलामी मां तो पोटा ना अविस्य नीपण चिंद्दा ना करी पोटा ना जीवनी पण चिंद्दा ना करी औने ए गुलाम देश मां अंग्रे जोनु जे सासान आतू एमा इतनो जवाब पत्थर थी आपपो ए जारे एमने ड्रण निस्साई करियो तारे आप परिस्थी दिव भी थाई कि ने देश माटे साही दी बोर भी पड़ी देश दिये लड़ाई अहिंसाग रिते पन लड़ाई और इतना जवाब पत्थर थी पन आपपानों ए विचार धाराफी पन लड़ाई और आज ने युवान ओपील करुछू कि अहिंसाग रिते पहला आपनी सरुवात करवानी पन जारे देशना विकास माँ कोई पन बाधा नाखे तो इतनो जवाब पत्थर थी आपपाम अपन पीछे हट नहीं करवाने आधना पवित्र दिवस सहीद दिवस एक युवान नानी उम्मर है समगर देशना युवान ने मार्दसन अपता गाया इस सहीद बगसी ने अमें कॉंग्रेस परिवार भुस्मार पन करीने साथ साथ नमन करिये जय ही जय बारत सरकार की कहीं योजना है जिनके जरिये लोगों की काफी मदद हो सकती है ऐसे में प्रदानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत राजुला में एक मध्यम वर्गिया परिवार के पच्चे की सिंदगी बच गई है जिसके चलते इस पच्चे के परिजनों में काफी खुशी का महौल देखने मिल रहा है सरकार की कई योजनाओं में से एक योजना प्रदानमंत्री जन आरोग्य योजना है जिसका लाब हाल ही में राजुला के एक परिवार को मिला है तरहसल राजुला के कामदार इलाके में रहने वाले अलपेश भाई वाला के बच्चे को पीलिया की असर हो गई थी और इस बच्चे की हालत काफी गंबीर हो गई थी जिसके जलते इस बच्चे को राजुला की सरकारी अस्पताल में ले जाया गया और फिर इस बच्चे की जान बचपाई ऐसे में इस परिवार की और से अस्पिताल के स्टाफ का और सरकार का काफी दन्यवाद अधा किया गया और इस बच्चे की जान बच्चाने के चलते इस बच्चे के परीजनों में काफी खुशी भी देखने मिली इंचे सहह माय बुदू रोई बड़ लुड़ाई हो नवार नवास दिर्वचे लाइगो जोड़ार अरश्द करीवल साथ लूप अबर माने शिये में यावर पागना तदक खलेक सारवार के रिख इंगा परिशित को खरा बदे आई खबरों के बीच फक्त उचला एक छोटे से प्रेक का प्रेक के बाद पर लोटेंगे कुछ और खबरों के साथ Statue of Unity के वडिया में दुनिया की सबसे उंची प्रतीमा जहां पर आपके स्वागत के लिए तैयार है एक खूबसुरत अफॉर्डबल स्टी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के इस ट्रीम प्रचेक्ट में butterfly garden, glow garden, jungle safari, river rafting, valley of flowers, dino trail, जरवानी ecotourism, सर्दार सरोवर नौका विहार, सर्दार सरोवर डाम जैसे 25 से जाधा आकर्शन है ऐसी खूबसुरत जगा पर आपके comfortable stay के लिए मौजूद है BRG budget stay BRG budget stay में आपको मिलेगा affordable luxury stay, खाने पीने और रहने की best facilities से सज 150 rooms Conference hall, amphitheater और party lawns की भी सुविदा, destination wedding, संगीत संधिया, birthday parties और corporate events जैसे आयोजनों के लिए बिल्कुल सही जगा तो आप भी आज ही online book करवाईए BRG budget stay में अपना stay Log on करे www.brgbudgetstay.com ये Circuit House at Statue of Unity के वडिया Contact No. 958-664-7777 प्रेक के बाद BRG Newsroom में आप सभी का स्वाधत है परदरा जांबुवा नेशनल हाईवे निकट लेंड फिल्ड साइट पर कल रात को एक लड़की की लाश मिली थी तरसल 19 साल की 3600 लंकी की लाश परामत हुई थी जिसे देखने के बाद ये पता चल रहा था कि पेरहमी से हत्या हुई है हाला कि इस मामले में पुलिस और FSA की टीम मौके पर पहुँच गई थी और कारवाई भी शुरू हो चुकी थी जिसके चलते आज आरोपी कलपेश को पुलिस ने धरता पोचा है पुलिस की और से आरोपी कलपेश की गिरफ्तारी कर ली गई है और इस मामले में आगे की कारवाई भी की जाएगी वैसे जो जानकारी सामने आई है उसके मताबिक एक तरफा प्यार में पागल कलपेश की और से इस लड़की की बेरहमी से जान ले ली गई पैसे इस मामले पर पुलिस के उच्च अधीकारी जिराक करोडिया ने पत्रकार परिशत का आयोजन कर ज्यादा जानकारी भी दी अर्थी मारेलानू निशानातू एनू एक हाथ कापी नाखवा मा आवियो तो यूतिनी तातकाली उड़क करवा मा आवी उड़क करवा थी नू नाम तुरशाबेन सोलंकी छेवू ख्याल आवियो ए पर थी क्राइम ब्रांचनी टीमे गणतरीना कल्लाको मा आरोपी नी धरप माटे बोलावी आती अने बोलावी पछी आ तुरशाबेन सोलंकी पर पाचरती गर्दन पर हुमलो करता एनू मोत निप जावियो औने एना एक हाथ हने पन कापी नाखवा मा आवियो और पुरुतिय करेल ए आरोपी ने तातकाली क्राइम ब्रांचनी टीम द्वारा ते कव गयाना समय अने बाद पकड़ी लेवा मा आवियोछे आनी पूछपर चाली रहे अनने वधु विगतों तमने आपिशू अने वधु बुद्वा पन तमने आपिशू मत अने गई काले जा बनाव बनेओ यहमा यूती नी तातकाली ुड़क कर देवा मा आवियो और आरोपी सुधी पहुची ने पकड़ी पन लिवामा आवे ने ये बबाते तपास चाली रही छे वधू विधा तो तमने अप्पामा होशे नहां लस्तेरे के तपास करी रही चे अरोपी माने जा गामती पकड़ायों चे बगाओ आरोपी ये चे ने पंदर दियस बेला गई देरा गोडियों गही ने अफिस डिलिबावन होशे साटी बात प्रवामा वन चे ये बबाते तपास चाली रही छे आरोपी ने सकत मा सकत सजा मोने खालही में देश के 5 राज्यों में चुनाव के परिणाम खोशित हुए और 5 में से 4 राज्यों में भात्य जंता पाटी की भव्या चीत दच की गई तो वहीं एक राज्य में आमादमी पाटी की चीत दच हुई ऐसे में अब बुझरात राज्य में भी विदान सबा चनाव नस्तीक है ऐसी बाते उट रही है तरसल जुनागड में भात्य जंता पाटी और आमादमी पाटी की और से विदान सबा चनाव को लेकर तैयारिया शुरू करती गई है और उनकी और से विफिन तरह की बैठके आयोजित कर लोग संपर्क को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है ऐसे में आब जुनागड में लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा है कि अब जब इस तरीके की बैठके आयोजित हो रही है और लोग संपर्क बढ़ाने की कोशिश की जा रही है तो विदान सबा चनाव कुछ ही वक्त में आने वाले है पारसरकार के सांस्कुतिक मंत्राला योर महराजा सयाजिराव उनिवर्सिटी की और से शहीद दिन के चलते शहीद क्रांतिवेर और महरशियों को शद्दन जली देने के लिए पद्यातरा समेत के कारिक्रमों का आयोजन किया तेश्बर में आजादी का अमरूत महुतसब को मनाया जा रहा है ऐसे में वरुदरा की महराजा सयाजिराव उनिवर्सिटी की और से आजादी के अमरूत महुतसब को मनाते हुए शहीद दिन को मनाने का आयोजन किया गया रसल भारत सरकार के संस्कृतिक मंत्रालाई और महाराजा सयाजिराव उनिवर्सिटी के चातरों की और से महराश्य अरविद आश्रम से अकोटा सरसयाजी नगर गुरु तक प्रभात फेरी का आयोजन किया गया था प्रबाद फेरी को युनिवर्सिटी के वी सी वी के श्रिवास्थव की और से प्रस्थान करवाया गया था सरसायाजी नगर क्रूप पर क्रांती कारियों को श्रत्तान चली अर्पित की गई थी और इस कारेक्रम के तहद राजय के शिक्षा मंतरी चीतू वाखानी विशेस्तोर पर उपस्थित रहे थे इसके अलावा माराजा सैजराम युनिवर्सिटी के चांसेलर शुबांगीनी देवी गायकवार वाइस चांसेलर वीचय कुमा श्रिवास्ताव शहर बाजपा प्रामुक डॉक्टर विजैशा, जिला कालेक्टर एवी को और मिनिसिपल कमिशनर शाले नियगरवाल समेथ के कई पदातिकारों की उपस्ति रही थी तो वहीं मुख्य अतेथी के तोर पर राजकेर, राजपाल, आचारियत, देववरत भी इस कारेक्रम में वर्चुली चुड़े थे कि यह नहीं लिप्ता था, पी में को पाई में दिया जाता था है। इक दुम्व में ही ऐसे लाथ को क्राम की कारी, जिनको आज हम सब का नाम भी नहीं दे सकते हैं, तो जार अज्यार सभी क्राम की कारियों को एधारत के लोग आज समन करते हुए, उनके त्रकी शद्धा जिन्होंने अपने सुखों को नहीं देखा, अपने भुश्य को नहीं देखा, देखा तो केवल राष्ट की स्वतन प्रता हुआ, और उनको पता था इस राष्टे पर हम चले हैं, उस राष्टे पर चलने का परिणाम केवल और केवल मौत है, आजाद भारत होगा वो उसको बेख की नहीं पाएंगे, लेकिन आने वाली पीडियों के सुख के लिए, इस देख की अस्मित और गरव को बताने के लिए, उन प्रांग की कारी भीरों ने हस्ते हस्ते हासी के पंदों को तूम दिया, पंडिक रामपरसाद बिसमिन, जिसको गरवपूर की जेब में पंद किया गया था, बाई और बैनों अपनी ठासी की बेडी पर लटकने से अठारा दिल पहले, उन्होंने जेब की कोट्री में अपनी आप में कता लिए, आप कभिल से पहें, तो दिखते हैं, जिस काल कोट्री में मुझे बंद किया गया है, तो नवर के सिकंजों से बनी, उसम पहले पसार करके सों नहीं से पर दराव शहर की नवरचना युनिवरसिटी में एंजिनियरिंग में अभ्यास करने वाले चात्रों को आधुनिक बाहनों के बारे में प्रेक्टिकल बनान मिले, इसी आशाई से, एमजी मोटर्स की और से नवरचना युनिवरसिटी को प्रेक्टिकल गनान मिले और उन्हें आके जाकर अपने क्षित्र में कोई भी दिक्कत ना हो, इसी आशाई से, एमजी मोटर्स की और से नवरचना युनिवरसिटी को हेक्टर कार की भेट दी गई है, जिसके चलते अब एंजिनियरिंग का अभ्यास करने वाले चात्रों को कार की जानकारी के बारे में जो भी दिक्कत होती है, वो प्रेक्टिकल मिलने की वज़े से दूर होगी वो बॉट मोरिंग, फस्ट फॉल एमजी नर्चर प्रोग्राम ना थ्रू, मैडम किदू, आमें वेरियस अक्तिविटीज करी रिया चिये, तो दूरिंग आवर लास्त थ्री यर्स, आमें वो जो जो यू के जारे भी आमें युनिवरसिटी ती स्टूड़न्स ने लईये किये, तो थोड़ूक एक गाप देखाई छे, एकेडेमिक्स वर्सिस इंडस्ट्री, तो हमाँ इंस्टिटूशन से भी काम करवानू छे, और इंडस्ट्री भी काम करवानू छे, तो एमजी अज नर्चर प्रोग्राम, अमें वो प्लान करे लू छे, वेरियस यूनिविट अपने जे ठ्योरी मां भनता हो ये चे, पर प्राक्तिकली केवीर्थे न उप्योग करो, और इना ती स्टूड़न्स वधारे न वधारे फास्त तरीकेती सिखी सके चे, बीजो परबास इपन से कि स्टूड़न्स एमां ती का इंपूट आपे हमने, तो आमने इंडस्री मा भी एना इंपूट मढ़े आने, वी किन ठीकिट फॉरवड, सो बनने तरफ नो हेतू छे, आने वी विश कि स्टूड़न्स आना थी खुबच लर्न करसे, और इट विल हेल्प ब्रीज दे गाप बिट्विन दे अकाडेमिक अने इंडस्री आजे शहीद दिवस छे, आपना टॉप लाइन हेक्टर गाडी नू हेंड ओवर करी रहा छे, आनो हेतू एवो छे कि बाड़कों अमारा स्टूड़न्स आ गाडी ने समझे, आ गाडी ने पार्ट बाई पार्ट छुटी पाड़े, एनू मिक्यानिजम समझे, आटोमोबील विशे, वदारे जानकारी एने एक्चूल प्रैक्टिकल जोडे जोडी शके, इतले अमारू जे इंडस्ट्री कनेक्ट नो एक हेतू छे, प्रोजेक्ट ओरियेंटेड भंतर आप्पू नवरचना युनिवरसेटी नो एक हेतू छे, ए आथी सार्थक थाई छे, वी आर वेरी ग्रेटफुल के एमजी मोटर, जे वडोद्रा मा आवीने, अपड़ा वडोद्रा मा आवीने, वडोद्रा आनेनी आजुबाजू, हालोल नी आजुबाजू, समाज मा खूप उप्योगी काम करे छे, एनू आएक नवु प्रतिक छे पादरा के गुंदी फल्या के निवासियों की और से आज पालिका पर और मामरतदार को आवेदन पत्रा दिया गया है, तरहसल गुंदी फल्या में बिना इजासत के कॉमर्शियल बिल्डिंग का निर्मान हो रहा है, वैसे ही वहाँ के लोगों को आवाजाही में काफी दिक काते होती है, ऐसे में इस जगा पर बिना इजासत इस तरह कॉमर्शियल बिल्डिंग बनाई जा रही है, ये आरोप वहाँ के निवासियों ने लगाए है, तरहसल अगर ऐसे में वहाँ पर कोई दूर खट ना खटे, तो वहाँ के लोगों को सबसे ज़्यादा दिक काते हो पर फर्याडी बहर महंद्रभई जादा वड़ावना व्यक्ति ए, बकाल नहीं ने एनू कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स मा बदकाम करियू छे, जे गेर काईदे सर्नू छे, जे बुजिरात निती नगर योज ना अना अधिनियम ना उपनिशो छोत्ते ना प्रमानमा ना थी जे जे उटु बहतकाम करियू छे, और कोई एमने परमिशन लिधी ना थी, और कोई दोरा दोरा नू पालन करियू ना थी, जे बुड़ा ओपिस हो आई, के पथी कलेक्टर ओपिस मा थी हो आई, के पथी, तेह एमने अपने नगर पालिगामा थी भी कोई पालन परमिशन पुछवा मागिये छे अने आजे अड़ार दियस थे या पची पर उड़ा माधी अपने नौटिस मले आना अड़ार दियस थे या पची पर तेवोए कोई भधकाम बंद राइख्यू नती अने वुडा वारा अने नगरपाली का माधी बी कोई स्ट्याप लेवा माँ आव्य अमारा प्रब्लयमे छे अमारी बाजू मा रहता महेंद्र भाईवा माणे वीड़ा करको कि नई तेडी माटेडी अमें जानले लेखित लेवा आवया छे अमारो प्रॉब्लेम ए छे कि अमारी बाजू मा रहता महेंद्र भाई भगु भाई ये पोतानू मकान खरी दीने प्यां कॉमर्सियल बंतकां चालू कर्यू छे जयनी अमें नौटीस आपी छे छत्ता पन अने त्या घराक पन वीकल्स मुंके छे जहरे अमारे आवा जवानी तकलिफ थाई छे एकसो आट के फायर ब्रिगेड पन अमारे मंगा भी होई तो ये में मुद्धो छे के आवी भी ना सके जल्दी अने अमारे प्यान पोतानू वीकल्स काड़ू है त्यारे प्रॉब्ले अनु नीवारण नहीं आवे तो हमें लोगों पछी आधी जिरा मारे पूपर आंदोलन करी सुँ हमें पद्रा नगरपाली का संचालिट चौकसी के के करल्स हाइ स्कूल पर महिला सिक्षी का और महिला आचारिय के बीच बीते कई वक्त से विवाद चल रहा था और अब ये विवाद पादरा पुल स्थाने में पहुँच चुका है जिसके चलते शिक्षा जगत को शर्मसार करन मेपाली ये खटना सामने आई है पादरा नगरपाली का संचाले चौकसी केगे गल्स हाइ स्कूल में बीते कई वक्त से महिला सिक्षी का ख्याती पटेल और महिला आचारिय मिनाक्षी बेन के बीच में विवाद चल रहा था ऐसे में अब इन दोनों के बीच चल रहा ये तरसल इन दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ अर्जिया दी है जिसके चलते पुलिस ने कारवाई शुरू करती है तरसल इन दोनों महिलाओं के बीच जो विवाद चल रहा था उसकी वज़े से अब शिक्षा जगत शर्मसार हो रहा है और ये मामला पुलिस थाने पर नगर पालिगानी अपिस क्या आई एपडम नेक कब रहती है और अगनी स्कूल वाड़ा पाच अधि महरीस्क वपरी लए नहीं आगाडी यहाद यहाद थे लाटी पई बाज़ाक नों कई पिलिस स्कूल मा तरस्ती यह लाखा वालारी उर्खा वाली यहाद थे आचे अमन रिखा वाली स्कूल वाली थे लिए मेर्य नाका अभाण भाडम पालारी बाज़ाक वाली यहाद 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 आए आप इसकूल ने अमनुं मेरीतना फिल वाले मेरीत नती तोता उत्यार शल्रम गोरी आए आखे आजे हमने मेर इन चल्टम नाती स्सकाने पाल आभंडम पाद्रा नगरपाली का संचाली चोक्सी केके गल साइज स्कूल ना बेस्टिक्सी का मिनाक्सी बेन अने ख्याती बेन पोताना अंगत कारणों स्कूल मा पन जगडता आवेला छे तेनी अमने गणी लेखित फर्यादों मली छे अने आजे तेमनों जगडों पोली स्टेशन सुधी पहुचियो छे तेमने पोली स द्वारा जान थाता अमे तेमनी सामे कड़क पगलाले वाना छे एलोकोना जगडानू मुख्य कारण ये बेन अंगत कारण छे अने अंगत कारणों लिदे स्कूल मा पन अवा नवा जगडता आया छे अने तेनी असर ये स्कूल ना वातावरान पर पड़ी रही छे जे योग्य न थी खरे खर तो आजे जे गटना बनी छे चालो स्कूल मा पोलीसे तियां कारे वाही माटे जवू पड़ीू ते घणी सरम जणक बाबत छे अने ते ओना आ जगडाने कारणे पोलीसे तियां जवू पड़ीू छे जे थी करीने तेमनी सामे कड़क मा कड़क कारे वाही करणों म बच्चों ने उट्सा से शिर्कत की गुज्राद सरकार की खेल और युवा सांस्कृतिक प्रवृत्ती विपाग गांधी नगर और साथी जुला वैवर्टी तंतरन अर्मदा की ओर से खेल महाकूम 2022 का आयोजन तिलागवाडा में करवाया गया है जिसके जलते दहसिल कख्षा की विपिन प्रत्यों गिताए जैसे की एतलेटिक जैस, रस्ता केज, खोको, कबड़ी, योगासन, वॉलीबॉल वगेरा आयोजित करवाई जा रही है वैसे 21 मार्च से ये प्रत्यों गिताए आयोजित हो रही है और 26 मार्च तक खेल महाकूम चलेगा जिसके चलते तिलकवाडा नगरकी श्रीकेम हाई स्कूल पर विपिन्न प्रत्योगिता आयोजित हो रही है और सभी छात्र उत्सा से विपिन्न प्रत्योगिताओं में हिस्सा ले रहे है जैने खैसकूल तिलकवाडा खाते रमाई रहे हो छे आजे कबड़ीनी स्परदा छे जेमां अंडर 14 अंडर 17 अने अब उने किमोई भाग ले जोए बायो बेनोए अईया थी जे विनर थाशे ए जिल्लाक अक्षाई बाग ले जे जिल्लाक अक्षाई जो विनर थाशे तो राज्यक अक्षा सुधी बाग ले जे जिल्लाक अक्षाई प्रथम दितिया नंबर ने रोकड़ पुरसकार मल छे बड़ोगरा जंबूसर नेशनल हाईवे पर 19 साल की तुरुशा सोलंकी की कलबे रह्मी से हत्या करती गई थी वैसे इस मामले में पुलिस की और से आरूपी कलपेश को गिरफता कर लिया गया है हाला कि इस घटना के पहले तुरुशा सोलंकी के आखरी वीडियो सामने आये है तरसल इस घटना के वक्त क्या हुआ था हाईवे पर उसके CCTV फुटेज सामने आये है इसकी अलावा तुरुशा जैसे कोचिंग क्लास में ज्यादी थी वर्ल्ड इन्बोक्स अकेडमी वहां के CCTV फुटेज भी सामने आये है एसे में तुरुशा सोलंकी के वर्ल्ड इन्बोक्स अकेडमी के शिक्षक से जब पात्चित की गई तब उन्होंने क्या प्रतिक्रिया दिया ये सुनते है तुरुशा सेला बे अड़ी मैना थी यहां बनवा होती थी अने बनवामा खो बहुंशार विद्ध्यार थी नी आती और रेगुलर विद्ध्यार थी नी आती अने ए यहां खोब सारी रिते पोलीस फरति बॉण नी तयारी करी रही थे ओंदर 10-15 नमबर नी अंदर दर राती याटले टॉप पंदर टॉप तैंड नी अंदर राती थी आने भणा कांव मंसिंद ikनाती प्रितलिक्त भंडूले समाक्षय का युआशे विध्यालिपे समय क्रते चाहि गले सबना दूख अनुबोई वेशाई से चवरबाद तालुका के भाकोदर गाउन निकट मौजूद स्वाइन कंपनी में भीशन आग लगने की घटना सामने आई है दरसल अचानक ही कंपनी में आग लगी और फिर आग ने बड़ा स्वरू पिक्तियार कर लिया वैसे आग लगने की जानकारी मिलते ही कंपनी के करमचारी भाग कर बहार आ गए और तमकल विपाग को भी तुरंधी जानकारी देती गई तमकल विपाक की दो टीमें इस वक्त मौके पर पहुँच गई है और आपको बुजाने की मशक्कत तमकल विपाक की टीम की और से जारी है कैसे आग किस बज़ा से लगी थी ये तो बाद में ही पता चल पाएगा देश दुनिया और शहर से जुड़ी कुछ और खबरे लेकल कल फिल लटेंगे तब तब दीजे बियाजी टीम को जासत थन्यवाद अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बियार जी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बियार जी न्यूज की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुड़े रहें